गाईज आर हम लोगे कौन नए वीडियो के साथ आचुके हैं ये वीडियो बहुत जादा बहुत जादा रेयर कॉंटेंट है जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ अगर आप लोग ओरिजिनल सीरीज के फैन है तो आप लोगों नए ड्रागून जी वो जो बेवलेड होता है ना जो उसके अंदर वो रहता है इस टाइप का की वो घूमता है इंजिन गेर रहता है हां वो बनाना मैं आपको सिखाऊंगा तो फिर यार यह बहुत जादा रेयर कॉंटेंट गिनेच उने कॉंटेंट क्रीटर्स नहीं डाला है तो हम भी उनमें से एक अच्छा लगा तो फिर इसे बनाना अतना भी मुश्किल नहीं है जितना मैं समझ रहा था यह देखो यह कुछ इस टाइप से दिखता है आपको चाहिए क्या है बस एक यह एक यह यह कोई सभी ले सकते हैं और एक यह इसकी में फोटो एक मिन डाल ला तो फिर आपने फोटो देख लिए होगी वह जो कार के अंदर से लिकलता है वह आप लोगों को करना क्या है और चाहिए आपको थोड़ा सा प्लास्टिक और फैवी को एक और आपका काम हो जाएगा आपको करना क्या है गाईस सबसे पहले यहाँ पर एक छेद कर देना है मैं बनाने का प्रोसीजन नहीं दिखा सकते है यार नहीं तो लंबा वीडियो खच जाएगा यहाँ पर आपको एक सेंटर में होल कर लेना है और जो कि उसका ही है जो मैंने आपको भी दिखाया था जो 10 को को बस इसके अंदर फिट करना है फैवी को एक से चिपका दिना टाइट और ध्यान रखना है कि इन गेर्स पर ना चिपकी यह देखो एक मस्चीज दिखाता हूं और यह कैसे काम करता है यह और तो गाइस जब इस पर फोर्स पड़ेगा तब यह चलेगा यह देखो एक सब्सक्राइब यह देखो अभी नहीं चल लाए और जैसे इसके टक्कर होगी यह देखो यह आसे लॉक है और यह जैसे हटाऊंगा देखा अपने यह मैं अपने इस वाले ड्रागून में अगर लगाने की कोशिश कर सको जो की मेरा ड्रागून एफ है तो आप लोग कमेंट कीजिए मैं लगाने की कोशिश करूंगा फिर चला कर देखें गयार की यह होता की चलता है की नहीं अगर आप लोग कमेंट करेंगे ज्यादा कमेंट हो तो मैं करने की कोशिश करूंगा मैंने आपको बताया था कि यह क्या चीज है कोई भी आप पैन का भी काट कर वो ले सकते धकन या तो कुछ भी ले सकते जो फिट आ जाए बस फिट आना चाहिए और यह देखो किता बढ़िया तरीके से काम करता है अब प्रॉबब्ली यह चले ना चले सब मुझे नहीं यह अ बागी सब नहीं तो बढ़िया है अब फोर्स पढ़ेगा यह तो गाई जई थे हमारी छोटी से वीडियो उम्मीद कर तो पसंद आई होगी पसंद आएगी तो लाइक कर देना चैनल पर ना सब्सक्राइब कर देना थाइंकियो सो मच पर वॉचिंग बाई और यह देखो